चार चरड के मद्दान पूरे होने के बास सियासी जुबानी जंग जोरो पर है ऐसे में राय बरेली में जंसभा को संबोधित करते हुए राहूल गांधी ने बड़ा बयान दिया है और कहा है कि मैं जो चाहूं पीम नरेंद्र मोधी से बुलवा सकता हूँ सुनिए और क्या कुछ कहा राहूल गांधी ने जो भी मैं चाहता हूँ मैं प्रधान मंत्री के मूझ से बुलवा सकता हूँ मैंने कहा नरेंद्र मोधी जी आप अदानी अंबानी का नाम कभी नहीं लेते हो दो दिन बाद नरेंद्र मोदी जी कहते हैं अदानी अम्मानी पर मैंने कहा कि हम बैंक अकाउंट में ठकाटक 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 पैसा डालेगे नरेंद्र मोदी अपने बाश्यम में कहते हैं ठकाटक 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 आप मुझे बताओ क्या बुल्वाना है नरेंद्र मोदी से मैं कल बुल्वा देता हूँ दो मिनद लगेंगे और अगर कुछ नहीं बुल्वाना है वो भी बता दो अमेठी में लाकों युवा हैं जिनको नरेंद्र मोदी ने बेरोजगार बनाया नोडबंदी की गलत GST लागू की और आपको सडक पे खड़ा कर दिया और जब आपने रोजगार मांगा नरेंद्र मोदी जी ने कहा अमेठी के युवाओ नाले में पाइप डालो गैस निकलेगी गैस से चूला जलाओ पकोड़े बनाओ ये आपका अपमान है अमेठी के हर युवा का अपमान है भाई और बैनो हम अमेठी के युवाओं को हिंदुस्तान के युवाओं को एक अधिकार देने जा रहे हैं पहली नौकरी गैरंटीड पहली नौकरी पक्की का अधिकार बेरोजगार युवाओं डिप्लोमा होल्डर्स युनिवर्सिटी ग्रैजुएट कॉलेज ग्रैजुएट इन सब को ये अधिकार मिलेगा पब्लिक सेक्टर में, प्राइवेट सेक्टर में, सरकारी हस्पतालों में, सरकारी कॉलिजज युनिवर्सिटीज में, सरकारी ऑफिस्टीज में एक साल की पक्की नौकरी मिलेगी, बहतरीन ट्रेनिंग मिलेगी और बैंक अकाउंट में महीने का 8500 रुपए, साल का एक लाक रुपिया, हिंदुस्तान के बेरोजगार युवाओं को पहली नौकरी पक्की स्कीम में हम देने जा रहे हैं, अमेठी में लाकों युवाओं को फाइदा होगा बाई और बहनों आपके बैंक अकाउंट में लाकों रुपए आएंगे महिलाओं के बैंक अकाउंट में आएंगे, युवाओं के बैंक अकाउंट में आएंगे, किसानों के बैंक अकाउंट में आएंगे नरेंद्र मोदी जी ने आपके जेब में से पैसा निकाला, अदानी के जेब में डाला, सारे के सारे दुकाने बंद हो गई, फैक्टरिया बंद हो गई, नोट बंदी उन्होंने किया, महिंगाई बढ़ गई अब हमने आपके जेब में पैसा जैसे डाला, आप इस पैसे से माल खरी दोगे, कोई शर्ट खरी देगा, कोई पैंट खरी देगा, कोई मोबाईल फोन खरी देगा, यह वाँ मोबाईल फोन खरी देंगे, स्कूटर खरी देंगे, मोटर साइकल खरी देंगे, जैसे ही आपका कमपनियों में हिंदूस्तान के कोरोणों युवाओं को रोजगार मिलेगा और हमने पहली नौकरी पक्किश्किम में उनकी ट्रेनिंग एक साल की ट्रेनिंग भी करवा दी तो एक प्रकार से हम हिंदूस्तान की अर्ध अर्धविवस्ता को jump start कर रहे हैं जैसे motorcycle engine में petrol डाला जाता है वैसे ही हम आपके जेब में पैसा डाल कर हिंदुस्तान के अर्धविवस्ता में petrol डाल रहे हैं Jump start करने की तीयारी कर रहे है झाल